हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल पर। और आज हम लोग सीखने वाले हैं गुणनखंड निकालना। तो देखिए दोस्तों, मेरे पास क्वेश्चन है कि x square plus five x plus six का गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो देखिए दोस्तों, इसमें क्या करना है, ये जो लास्ट वाली संख्या है यानी कि छः, इसका गुणा करना है किसके साथ, तो इस पहली वाली संख्या के साथ, यानी कि एक्स स्क्वायर के गुणांक के साथ। और यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है जी, तो वन। हम लोगों ने क्या कर दिया दोस्तों, तो लास्ट वाली संख्या का गुणा कर दिया किसके साथ, एक्स स्क्वायर के गुणांक के साथ। और गुणांक कितना था, वन था, गुणा होगा तो कितना हो जाएगा, छः एक में छः। यहाँ पर हम लोग छः लिख लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये जो छः आया है इसके हमें दो टुकड़े करने हैं और इस प्रकार करना है दोस्तों कि उन दोनों को जोड़ने पर कितना आए दोस्तों, तो फाइव आना चाहिए। और दूसरी बात दोस्तों कि उन दोनों टुकड़ों को आपस में गुणा करने पर कितना आना चाहिए, तो छः। तो मैंने सोचा कि दोस्तों इसके टुकड़े कितने किए जा सकते हैं, तो मैंने इसको टुकड़ा कर दिया, एक तो दो में और दूसरा तीन में। तो मैंने देखा यहाँ पर मैं दो लिखता हूँ और यहाँ पर तीन लिखता हूँ, तो दो प्लस तीन कितना आ रहा है, पाँच आ रहा है। और फिर मैंने यहाँ पर रख कर देखा दो और यहाँ पर रख कर देखा तीन, और दोनों को गुणा किया तो भी सिक्स आ रहा है। यानी कि ये जो दो टुकड़े हैं ये परफेक्ट हो रहे हैं। ये जो दोनों टुकड़े आए हैं ये दोस्तों बिल्कुल फिट बैठ रहे हैं इस इक्वेशन में। तो देखिए दोस्तों, हम लोगों ने टुकड़ा कर लिया। अब क्या करना है, तो यहाँ पर लिखना है एक्स स्क्वायर प्लस, अब देखिए फाइव के हमने दो टुकड़े किए थे, कौन कौन से टुकड़े, एक तो था दो एक्स और दूसरा तीन एक्स। तो जब हम लोगों ने फाइव का दो टुकड़ा किया तो पहला टुकड़ा कौन था जी, टू एक्स प्लस दूसरा टुकड़ा कौन था जी, तो थ्री एक्स, और प्लस में क्या है, तो सिक्स है। दोस्तों बस आप लोगों को ये वाली बातें ध्यान रखनी है, टुकड़ा करना आना चाहिए आप लोगों को। अब देखिए दोस्तों, आगे हम लोग क्या करेंगे, तो इन दोनों को साथ में ले लेंगे और इन दोनों को साथ में ले लेंगे, और साथ में लेकर के क्या करेंगे, आपस में कॉमन वाला सोल्व करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इन दोनों में क्या कॉमन है, क्या आप लोगों को कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन मतलब कि जो दोनों में हो, तो इसमें भी एक्स है और इसमें भी एक्स है, तो मैं इन दोनों में से एक्स को कॉमन ले लेता हूँ। तो यहाँ पर बच गया एक्स प्लस यहाँ पर एक्स यहाँ आ गया, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, दो। भाई यहाँ से एक्स उठकर यहाँ पर चला आया और यहाँ से एक्स उठकर यहाँ पर चला आया, तो बचा क्या, यहाँ पर भी एक्स बच गया और यहाँ पर क्या बच गया, टू। अब यहाँ पर आते हैं दोस्तों, यहाँ पर क्या कॉमन ले सकते हैं, तो देखिए दोस्तों इनमें से आप लोगों को तीन को कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, एक्स प्लस थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो। अरे भाई यहाँ पर सिक्स के दो गुणनखंड होंगे, एक तो होगा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो हम लोगों ने थ्री को कॉमन ले लिया तो बच क्या गया यहाँ पर दो। हम लोगों ने जब थ्री को कॉमन लिया और यहाँ पर बच गया क्या, दो। अब देखिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस एक्स को और इस थ्री को एक साथ लिख लेंगे, तो एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, एक्स प्लस टू यहाँ भी है और एक्स प्लस टू यहाँ भी है, तो हम लोग किसी को भी एक बार यहाँ पर लिख लेते हैं एक्स प्लस टू। अब देखिए दोस्तों यहाँ से ये हो जाएगा x plus three is equals to zero और यहाँ से हो जाएगा x plus two is equals to zero. ये हम लोग क्यों कर रहे हैं, ये ऐसा करने से x का मान आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ से x का मान कितना आ रहा है जी, तो थ्री इधर चला जाएगा तो हो जाएगा माइनस थ्री, और यहाँ से x का मान कितना आ रहा है तो माइनस का टू, टू इधर चला गया तो किसमें हो गया माइनस में। ये हुआ दोस्तों हम लोग का गुणनखंड। अब देखिए।